हलो फ्रेंज नमेशकार आज हम बात करेंगे कि आप मैनिफेस्टेशन किस तरीके से आपकी पूरी होती है क्या है सारा फटना छोटी सी वीडियो में कवर करने की सार चीज़े कोशिश करेंगे मैं लंबी वीडियो ज्यादा इसलिए नहीं बनाती हूँ क्योंकि लंबी वीड भी कर देती हूँ बट फिर भी कोशिश करती हूँ चीज तीन चार मिनट में कवर कर सकूँ तो देखें ये जो चीजे हैं सारी चीजे क्या हैं हमारे साथ सिचुएशन जो भी है लोग जो भी है सारे के सारे हमारे बिलिफ सिस्टम यानि कि हमारे सब कोशिएस माइंड की प हमारे आसपास के लोग कैसे हैं, क्या चीज़ें हमारे पास हैं, क्या लोग हमें सुनाते हैं, क्या लोग हमें बोलते हैं, किनकी बातों से हम influence होते हैं, किनकी बातों का हमारे उपर असर होता है आपके आसपास कैसे लोग हैं, उनकी बातों को आप कितना ज़्यादा value देते हो, positive है, negative है यह सारी चीज़ें बहुत जादा matter करती है अगर आपके आजपास के लोग नेगेटिव है और वो अपनी नेगेटिविटी की चाप 24 गंटे आपके दिमाग में एक बात को बार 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 बोलते रहते हैं तो 101% का 1001% आप भी उन लोगों के जैसे ही है अगर आप अगर आप नेगेटिव लोगों के बीच में हैं लेकिन आपकी जो इनर टॉक है आपकी इनर सेल्फ है वो उनको हमेशा बाइकाट करती है हमेशा उनको बाइकाट करती है तो आपके अंदर एक स्ट्रेंथन होती है आप एक अंदर से मजबूत इंसान होते है आपके आसपास के जो नेगिटिव लोग होते है वो आपकी इस नेचर को देखते हुए दबते हैं क्योंकि जो गलत चीज हमेशा दबती है बले ही वो कितनी ज़्यादा पावरफुल बनने की कोशिस करे बट एंड रुजल्ट रॉंग चीज का हमेशा देस्ट्रॉय होता है तो वो आपकी इस पॉजिटिविटी को देख कर न घपराते हैं डरते हैं क्योंकि उनको इंदर एक डर होता है कि यस हम तो यार गलत है और गलत चीज का अंजाम हमेशा खतम होना ही होता है डिस्ट्रॉय होना होता है तो जो भी आपकी manifestation है ना उसको अपके subconscious mind में बार बार repeat करें बार बार talk करें अपने आपसे आपकी self-talk क्या है जो भी आप चाहते हैं अपने life में उसको बार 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 repeat करें बार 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 अपने subconscious mind को यह बता दे कि यह चीज already मेरे पास है होगा यह आपका subconscious mind आपको आपके अंदर उसी तरीके के विचार उसी तरीके की feelings जो आपकी manifestation से जुड़ी हुई होगी उसी तरीके की feelings इन्स उसी तरह की विचार जनरेट करने शुरू करेगा, आपको वो ऐसे ही लोगों से जोड़ना शुरू करेगा, जो आपकी विच से जुड़े हुए होंगे, और आपके लाइफ में आपकी मैनिफेस्टेशन आके रियालिटी बन जाएगी, हमें अपनी मैनिफेस्टेशन क अपने अंदर महसूस करना पड़ते हैं, और फिर जैसे ही हम अपने इनर वर्ड में अपनी मैनिफेस्टेशन को महसूस करते हैं, वह ही चीज हमारे आउटर वर्ड में आकर खड़ी हो जाती है, sorry for that, मेरा बेबी बार बार, ममी, ममी, ममी बोला, से ममा, काका बोला, ममा, बो आपके सभी के प्यारे प्यारे कमेंट्स में पढ़ती हूँ, आप लोग मेरी छोटी सी बेबी को बहुत ब्लास करते हो, so thank you for watching, bye bye